CM Sukhu को लेकर अगर बात करें तो 13 से 16 दिसंबर तक ये क्योंकि दुबई में होंगे, रवाना दुबई के लिए हो चुके हैं, वहाँ पर यूएई में आयोजित हो रही इन्वेस्टर मीट में मुख्यमंत्री शिरकत करने वाले हैं। और इस इसके बाद संभावना इस तरह की बनी है कि टूरिज्म गतिविधियों को हिमाचल प्रदेश में बढ़ावा दिया जाएगा। एक तरह से निवेश मुख्यमंत्री लाने वाले हैं और क्योंकि निवेश के लिए ही कारोबारियों को निमंत्रित करने के लिए वो दुबई गए हुए हैं। और भी कुछ एक कारण यहाँ पर दिए जा रहे हैं उनके दुबई जाने के, लेकिन मेन मकसद अभी फिलहाल यही समझा जा रहा है। हालाँकि इससे पहले अगर हम गौर करें तो देखिए एक मीटिंग भी सचिवालय में बुलाई गई थी, इन्वेस्टर मीट हुई थी, जिसमें कारोबारियों को उन्होंने निमंत्रण दिया था कि वो हिमाचल प्रदेश में निवेश करें। इसका रिजल्ट सामने ये आया था कि दुबई की प्रतिष्ठित कंपनी ओजन ग्रुप होल्डिंग प्रदेश में फाइव स्टार होटल स्थापित करने में रुचि दिखा चुकी है। तो अब और भी यहाँ पर पर्यटन गतिविधियों को कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है, रेवेन्यू कैसे जनरेट किया जा सकता है, इस पर अभी वर्तमान सरकार की ओर से केवल प्रयास किया जा रहा है। और यही जो उनका दौरा है इसी मकसद के साथ देखा जा रहा है कि इसके बाद निवेश बढ़ सकता है हिमाचल प्रदेश में। हालाँकि फिर सतारह दिसंबर को CM सुक्खू लौट आएँगे क्योंकि 16 दिसंबर तक वहीं होंगे और 19 दिसंबर को जैसा कि आप सभी जानते भी होंगे शीतकालीन सेशन आयोजित होगा धर्मशाला में और उसे लेकर भी यहाँ कई तरह की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। हालाँकि जितने भी विधानसभा सदस्य थे उन्हें पहले ही ये कह दिया गया था कि समय रहते ही इस बार अपने अपने सवाल ये तैयार कर लें। दरअसल अधिकतर सवाल इस बार विपक्षी नेताओं की ओर से ही लगाए जाएँगे क्योंकि कई सारे मसले ऐसे हैं जो कि इनकी ओर से गिनवाए जा रहे हैं, लेकिन ये देखना होगा कि सत्ता पक्ष विपक्ष को किस प्रकार से इस बार निरुत्तर करता है। मंत्रियों के पोर्टफोलियो को लेकर भी काफी ज्यादा चर्चाएँ बनी हुई है, लेकिन वही बात है कि अभी CM सुक्खू दुबई गए हुए हैं और जब वापस लौटेंगे उसके बाद ही स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। और हालाँकि बारीकी से भी इस बारे में हम आपके साथ चर्चा करेंगे, लेकिन संभावनाएँ ये भी इस वक्त बनी हुई है कि जो मंत्री हैं, पुराने मंत्री हैं, उनके महकमे भी बदले जा सकते हैं। यही कारण था कि पूरे एक साल भर में मुख्यमंत्री कुछ एक मंत्रियों को ये नसीहत देते रहे कि वो अपनी परफॉर्मेंस ठीक करें और हर सोमवार को अब तो मुख्यमंत्री प्रशासनिक सचिवों के साथ बैठक भी लेते हैं, जिसमें हर महकमे से जुड़ी फीडबैक वो ले रहे हैं। जेओई लाइब्रेरियन भर्ती पर भी आना चाहेंगे। भर्ती नियम जो इसके लिए क्योंकि बनाए गए हैं वो रास नहीं आ रहे हैं अभ्यर्थियों को। इनका कहना है जो कि पचास फीसदी पचास परसेंट की इसमें शर्त लगाई गई है वो ठीक नहीं है। प्लस टू में पचास फीसदी अंक होना ज़रूरी है और बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके ये अंक नहीं आए हैं। दूसरी बात यह है कि इसमें बैचलर इन साइंस लाइब्रेरी की कंडीशन भी रख दी गई है। तो अभ्यर्थियों का ये कहना है कि इनके पास तो महज डिप्लोमा है, ये कहाँ से अब बैचलर डिग्री लाएँगे और 20 से 25 साल भी इन्हें प्लस टू पास किए हुए हो गया है टाइम, तो ऐसे में अब इनके मार्क्स में भी कोई इंप्रूवमेंट नहीं हो सकती है। यानी कि जिन अभ्यर्थियों के फिफ्टी परसेंट मार्क्स नहीं थे वो कैसे उसमें बढ़ोतरी करेंगे या कैसे इंप्रूवमेंट करेंगे, इसके लिए कोई गुंजाइश नहीं है। ये तो सीधे तौर पर सरकार इन्हें बाहर करना चाह रही है, इसलिए इस तरह के भर्ती नियम तैयार किए हैं। अब शिक्षा सचिव राकेश कंवर से ये मिले हैं, आश्वासन इन्हें दिया गया है कि भर्ती नियमों में संशोधन करने पर कुछ विचार किया जाएगा। हजारों के करीब क्योंकि देखिए इनकी संख्या है और ये पिछले कई वर्षों से इस भर्ती के इंतजार में बने हुए हैं। सात सौ इकहत्तर के करीब ये पद भरे जाने हैं।
और भर्ती नियम जब तैयार हुए तो दो कंडीशंस इसमें ऐसी लगा दी गई हैं जो कि अभ्यर्थियों को रास नहीं आ रही है और तुरंत प्रभाव से इसे बदला जाए, ये बात इन्होंने कही है। हालाँकि देखिए, पचास फ़ीसदी अंकों के साथ यहाँ bachelor in library science condition रखी गई है और इसके अतिरिक्त हिमाचल के रीति रिवाज और जियोग्राफी की जानकारी भी इन्हें होनी चाहिए। हालाँकि इनका कहना है कि ये तो एक नॉन टीचिंग पद है तो इसमें इतनी कंडीशन क्यों लगाई जा रही है और पहले भी कई दफ़ा ऐसे पोस्ट कोड्स में ऐसी शर्तों को हटाया गया है, तो इस बार जो ये जे लाइब्रेरियन की भर्ती होनी है, इन नियमों में भी बदलाव होना ज़रूरी है, नहीं तो ये फिर इस भर्ती में शामिल नहीं हो पाएँगे। और इनकी देखिए संख्या भी कम नहीं है, हज़ारों के करीबी अभ्यर्थी हैं जो कि इस तरह की मांग उठा रहे हैं कि इनके 50 परसेंट अंक भी नहीं है प्लस टू में। हाल ही में देखिए एक बड़ी घटना पेश आई थी उत्तराखंड की एक टनल में जहाँ मजदूर फंस गए थे। अब उसके बाद सबक लिया है यहाँ के अधिकारियों ने भी और साथ ही साथ जिला उपायुक्तों ने भी। इसीलिए हिमाचल में भी जितनी ऐसी सुरंगें हैं वहाँ का निरीक्षण किया जा रहा है। हालाँकि जानकारी हमने आपको पहले भी दी थी, लेकिन शुरुआत अब इसकी एक तरह से हो चुकी है। दरअसल बिलासपुर के बचत भवन में उपायुक्त आबिद हुसैन की अध्यक्षता में भी एक बैठक हुई है, जिसमें इन्होंने अधिकारियों को ये निर्देश जारी किए हैं कि वो समय समय पर मॉक ड्रिल वहाँ पर मजदूरों से करवाते रहें, उच्च गुणवत्ता के उपकरण ही मजदूरों को दिए जाएँ और साथ ही साथ किसी भी संभावित दुर्घटना या विसंगतियों का शीघ्र पता लगाने के भी यहाँ निर्देश जारी किए गए हैं। बिलासपुर में देखिए ये बैठक सबसे पहले इसीलिए हुई क्योंकि वहाँ पर अगर सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए हम बात करें तो लगभग तेरह के करीब सुरंगें बनाई जानी हैं रेलवे लाइन के अंतर्गत। ये जो निर्माणाधीन भानुपल्ली बिलासपुर रेलवे लाइन है, इसी के तहत ये क्योंकि तेरह सुरंगों का निर्माण होना है और फोर लेन के तहत भी जो सुरंगें बनी हैं वहाँ भी ज़रूरी है कि सुरक्षा की दृष्टि से कुछ एक कदम उठाए जाए। एक ड्रिल मशीन ऐसी है जिसे कि 24 घंटे के दौरान लागू रखा जाएगा ताकि इस तरह के हालात हिमाचल प्रदेश की किसी सुरंग में ना बने, जैसा कि मामला उत्तराखंड में देखने में आया था। और दूसरी बड़ी बात यह है कि 2015 में बिलासपुर में भी एक सुरंग में बड़ा हादसा पेश आ गया था, तो इसीलिए सबक लेने की आवश्यकता है। और देखिए सबक लेते हुए यहाँ कुछ एक कदम भी अधिकारियों की ओर से उठाए जा रहे हैं। एनएचएआई के अधिकारियों को भी कुछ एक निर्देश जारी किए गए हैं और अपने अपने स्तर पर जिला उपायुक्तों की ओर से ये बैठक भी ली जा रही है। देखिए भाजपा के वरिष्ठ नेता और मीडिया विभाग के प्रभारी रणधीर शर्मा की ओर से भी आज कुछ एक स्टेटमेंट्स दी गई हैं, जिसमें इनकी ओर से ये कहा गया है कि शीतकालीन सत्र के दौरान ये कई मसले उठाने वाले हैं। हालाँकि आउटसोर्स कर्मचारियों का मसला रणधीर शर्मा ने पहले भी कई दफा उठाया है। आज भी इन्होंने जिक्र किया कि हजारों की तादाद में आउटसोर्स कर्मचारियों को बाहर का रास्ता वर्तमान सरकार ने दिखा दिया और अभी तक इनकी नौकरी बहाली नहीं हो पाई है, जो कि अपने आप में एक बड़ा सवाल है। कहाँ तो वर्तमान सरकार ने नौकरियाँ देने का वायदा किया था, लेकिन यहाँ नौकरियाँ छीनी जा रही है, ये आरोप इन्होंने लगाया है। दूसरी बड़ी बात इन्होंने भर्तियों को लेकर कही कि अधिकतर ऐसी भर्तियाँ हैं जो कि लटकी हुई हैं, अभी तक रिजल्ट घोषित नहीं हो पाया है वर्तमान सरकार से, और जो कर्मचारी चयन आयोग बना भी था उसे भी भंग कर दिया गया, राज्य चयन आयोग बनाया गया है, लेकिन प्रोसेस अभी तक वहां शुरू नहीं हो पाया।
तीसरी बात इन्होंने वर्तमान सरकार के कार्यकाल पर कही कि विफलता भरा रहा है और इंतजार भरा रहा है, हर वर्ग इसमें महज इंतजार कर रहा है और तो और अपने कांग्रेस के विधायकों को भी मंत्री बनने के लिए इन्होंने इतना इंतजार करवा दिया, लेकिन अभी भी एक मंत्री का पद खाली है। इसके अलावा जो बाकी जगहों पर चेयरमैन नियुक्त होने थे, अभी तक उस बात पर भी कोई हलचल वर्तमान सरकार में नजर नहीं आ रही है। और सीपीएस की नियुक्तियां इन्होंने कर दी और जिसे कि ये संवैधानिक करार कर रहे, करार दे रहे हैं, जबकि वो असंवैधानिक है। ये भी आज यहाँ पर रणधीर शर्मा की ओर से आरोप लगाया गया है। लेकिन बड़ी बात यह है कि तीन बड़े मसले शीतकालीन सेशन में गूंजने वाले हैं, जिसमें एक आउटसोर्स का मसला है, दूसरा भर्तियों का है और महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए की राशि अभी तक क्यों नहीं मिली, एक साल बीत गया है, इस पर भी विपक्ष की ओर से आवाज उठाई जाएगी। और सत्ता पक्ष किस तरह से इन्हें निरुत्तर करता है ये देखना होगा, क्योंकि दूसरी ओर अगर CM सुक्खू की बात करें तो अनाउंसमेंट तो इन्होंने कर ही दी है कि महिलाओं को नए साल में पंद्रह सौ रुपए मिलने शुरू हो जाएंगे। प्रथम चरण में लाहौल स्पीति की महिलाओं को ये पंद्रह सौ रुपए की राशि दी जाएगी। अब नए मंत्रियों के पोर्टफोलियो पर आना चाहेंगे, क्योंकि देखिए अभी तक इस पर कोई हलचल सचिवालय में नजर नहीं आई है। दूसरी ओर मुख्यमंत्री सुक्खू आज पहले दिल्ली के लिए रवाना हुए थे और फिर दिल्ली से साढ़े पाँच बजे दुबई के लिए इनकी फ्लाइट थी और अब उसके बाद सोलह दिसंबर तक, क्योंकि ये दुबई में ही रह, रहने वाले हैं, तेरह से सोलह दिसंबर तक जैसा कि हमने कहा इन्वेस्टर मीट वहाँ पर आयोजित की गई है और उसके बाद सतारह दिसंबर को ही ये शिमला लौट आएंगे। लेकिन इस बीच एक संभावना ये ज़रूर है कि यदि सामान्य प्रशासन विभाग में मुख्यमंत्री चिट्ठी देकर गए होंगे तो ज़रूर यहाँ नोटिफिकेशन फिर पोर्टफोलियो को लेकर हो जाएगी। अभी कई तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मिल सकता है, ऊर्जा विभाग मिल सकता है, लेकिन इन अटकलों से कुछ नहीं होने वाला है। जैसा कि हमने कहा ये मुख्यमंत्री ही तय करेंगे और अगर सामान्य प्रशासन विभाग को चिट्ठी देकर गए होंगे तो जल्दी फिर यहाँ नोटिफिकेशन भी हो जाएगी और अगर ये चिट्ठी अभी नहीं दी होगी तो फिर मुख्यमंत्री के आने का इंतजार करना होगा, उसके बाद ही पोर्टफोलियो दिए जाएंगे। और ये जो चर्चाएं हैं कि यहाँ पुराने मंत्रियों के महकमे भी बदले जा सकते हैं, इस पर भी स्थिति बाद में ही स्पष्ट हो पाएगी। तीसरी बात करना चाहेंगे नए मंत्रियों के दिल्ली जाने की। दरअसल पिछले कल क्योंकि शपथ ग्रहण समारोह था राजेश धर्माणी का और यादविंदर गोमा जी का, जिन्हें कि अब मंत्री पद की नई जिम्मेदारी दी गई है, आज ये दिल्ली के लिए रवाना हो गए हैं क्योंकि हाईकमान से इन्हें वहां पर मुलाकात करनी है। कांग्रेस प्रभारी राजीव शुक्ला से भी ये मिलेंगे और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से भी ये मुलाकात करने वाले हैं। हालांकि दोनों ही दिल्ली पहुंच गए हैं और आज शाम तक इनका शेड्यूल बना था मुलाकात करने का हाईकमान के साथ। डेप्यूटी CM वाले स्टैंड पर बीजेपी खुद ही फंसती हुई नजर आ रही है। अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें तो यहाँ देखिए हिमाचल की भाजपा ने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और डेप्यूटी CM की नियुक्ति को असंवैधानिक बताया। इसी वजह से ये मसला काफी ज्यादा गूंजा हुआ था। हालांकि डेप्यूटी CM के साथ साथ जो सीपीएस की नियुक्तियां हुई हैं उसे भी असंवैधानिक करार दिया गया है विपक्ष की ओर से और इसी बात पर कई तरह की बयानबाजियां भी हुई और इन्होंने कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाया। लेकिन अब भाजपा ने चुप्पी साध ली है इस बात पर।
क्योंकि राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भाजपा ने एक नहीं बल्कि दो दो डेप्यूटी CM बना दिए हैं। अब इसके बाद भाजपा के नेता अपने ही शब्दों से मुकरते हुए हिमाचल में नजर आ रहे हैं और तो और ये भी कह रहे हैं कि महज सीपीएस की नियुक्तियों के लिए ही उन्होंने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, लेकिन ऐसा नहीं है। जो यहाँ उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री को बनाया गया था उस पर भी कोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया है और उसी का ये नतीजा है कि देखिए अब हाईकोर्ट में इस मामले की सुनवाई 20 दिसंबर को तय की गई है, लेकिन भाजपा अपने इस फैसले को अब डिफेंड नहीं कर पा रही है क्योंकि बाकी राज्यों में भाजपा ने यही डिसीजन ले लिया है। और नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की बात करें या प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल की जानकारी दें तो एक तरह से कुछ भी कहने से अब बच रहे हैं, क्योंकि जब अपनी ही पार्टी ने दूसरे राज्यों में इस तरह का फैसला ले लिया हो तो अब ये यहाँ क्या कहेंगे, इस पर, इस पर कहने के लिए इनके पास कोई शब्द नहीं है और एक तरह से अपनी बात से मुकरते हुए नजर आ रहे हैं। यानी कि सवालों के घेरे में एक तरह से बीजेपी का स्टैंड आ गया है। और अब इनका ये कहना है कि सीपीएस की नियुक्तियां असंवैधानिक है, इसलिए ही इन्होंने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। आज जो भाजपा विधायक रणधीर शर्मा है उन्होंने भी महज यहां सीपीएस का जिक्र ही किया, नहीं तो हर बार सीपीएस के साथ साथ डेप्यूटी CM का जिक्र भी जरूर किया जाता था। देखिए, कांस्टेबल भर्ती की जानकारी भी दे तो लगभग क्योंकि 1200 के करीब ये पद भरे जाएंगे, हालांकि एक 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 हज़ार दो सौ तीस ये कुल पद हैं और पहली मर्तबा इसमें महिलाओं को 30 प्रतिशत आरक्षण आरक्षण दिया जाएगा। पीएचक्यू स्तर पर ही एक कमेटी बनाई जाएगी, लेकिन शीतकालीन सत्र का इसे लेकर भी इंतजार करना होगा। फिर विधानसभा के शीतकालीन सत्र के बाद ही कहा जा रहा है कि पीएचक्यू स्तर पर एक कमेटी बनने वाली है और इस बार पारदर्शिता इस भर्ती में लाई जाएगी, क्योंकि सबसे पहले जब पेपर लीक होने का मामला सामने आया था तो पुलिस भर्ती में ही ये मामला देखा गया था। तो इस बार पारदर्शिता लाई जाएगी और ज़्यादा अलर्ट इस कमेटी को रहना होगा। हालांकि प्रक्रिया अभी तक शुरू नहीं हो पाई है, लेकिन इतना ज़रूर देखा जा सकता है कि 30 प्रतिशत आरक्षण महिलाओं को मिलने वाला है और कमेटी बनाने की बात हो चुकी है और कमेटी बनाने का समय भी निर्धारित हो गया है। शीतकालीन सेशन के ठीक बाद पीएचक्यू स्तर की कमेटी बनाएगी और यही आ, कमेटी की ओर से फिर ये भर्ती भी करवाई जाएगी, यानी कि पुलिस विभाग ही ये भर्ती की प्रक्रिया पूरी करने वाला है। आज एक और जानकारी निकलकर सामने आई है, केंद्र सरकार की ओर से छह करोड़ रुपए हिमाचल सरकार को दिए गए हैं। अभी प्रदेश में प्राकृतिक आपदा आई थी, जिसके बाद लगातार ये वर्तमान सरकार की ओर से कहा जा रहा था कि कोई भी मदद केंद्र सरकार ने हिमाचल की नहीं की है। बारह हजार करोड़ रुपए का नुकसान हो गया, लेकिन बारह रुपए की मदद भी नहीं हुई है। लेकिन क्या आप जानते हैं केंद्र सरकार की ओर से छह करोड़ रुपए की मदद दी मदद की गई है। दरअसल मंजूरी इस राशि को मिल गई है केंद्र सरकार की ओर से। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के कार्यालय ने भी ट्वीट के जरिए ये जानकारी दी है। बाकी भाजपा नेताओं ने भी अपनी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का जिक्र किया है और साथ ही साथ जो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा है उन्होंने भी केंद्र सरकार का आभार व्यक्त किया है हिमाचल को ये मदद पहुंचाने के लिए। हालांकि इससे पहले ये भाजपा नेताओं की ओर से ही स्टेटमेंट आई है कि 200 करोड़ राज्य को जारी कर दिए गए थे, अब छह करोड़ और दिए गए हैं ताकि प्रभावितों की मदद यहाँ की जा सके या जो सड़कें अभी तक दुरुस्त नहीं हो पाई है, उसका निर्माण कार्य भी पूरा हो सके और रिकंस्ट्रक्शन वहाँ पर हो हो पाए। हालाँकि राज्य सरकार ने दावा ये किया है कि यहाँ हिमाचल सरकार की ओर से 2000 करोड़ का मेमोरेंडम भारत सरकार को भेजा गया था। तो 2000 करोड़ का मेमोरेंडम भेजा गया था, लेकिन इसके बाद आप ये ज़रूर देख सकते हैं कि छह करोड़ रुपए की ही अभी मदद आई है। कांग्रेस सरकार की ओर से इस पर कोई रिएक्शन नहीं आया है और पहले भी जब 200 करोड़ रुपए जारी किए गए थे यहाँ केंद्र सरकार की ओर से तो उस पर भी मुख्यमंत्री सुक्खू का यही कहना था कि ये पैसे तो हिमाचल सरकार के ही थे, यानी कि हक था उन उस राशि पर हिमाचल सरकार का वही मिले हैं। इसके अलावा कोई भी मदद केंद्र सरकार ने नहीं दी है। तो अब इस पर किस तरह का रिएक्शन आता है कांग्रेस सरकार का, ये हम देखेंगे अगले कल। बिल्कुल यहाँ प्रतिक्रिया लेने की कोशिश हमारी रहेगी। BRCC भर्ती पर भी अब आना चाहेंगे, क्योंकि देखिए हिमाचल सरकार ने जो पहले से नियुक्त BRCC थे उन्हें हटा दिया है और नए BRCC की नियुक्ति अभी तक नहीं हो पाई है। दूसरी ओर ये मामला कोर्ट में चला गया है और कोर्ट ने फिलहाल इस फैसले पर स्टे लगा दिया है। सरकार से भी इस पूरे मामले में जवाब मांगा गया है। जब तक सरकार अपना जवाब नहीं देगी स्टे नहीं हट पाएगा। और ऐसे में ब्लॉक रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर का काम अब शिक्षा विभाग में ब्लॉक एलिमेंट्री एजुकेशन ऑफिसर्स को ही देना पड़ा है। तो एक एडिशनल चार्ज एक तरह से हम कह सकते हैं और अतिरिक्त बोझ भी इन पर है। और कब तक अब ये BRCC भर्ती हो पाती है देखना होगा, क्योंकि नई पॉलिसी भी देखिए इसके लिए बनाई गई थी, लेकिन फिर जब कुछ एक ऑब्जेक्शंस इसमें लगाई गई और कुछ शिकायतें भी शिक्षकों की ओर से की गई तो कोर्ट में मामला गया और फिलहाल स्टे एक तरह से इस मसले पर लगा हुआ है। ग्रामीण डाक सेवकों की ओर से लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है और दूसरा दिन था आज इनका प्रदर्शन, हड़ताल एक तरह से इनकी जारी रही और ये इनकी ओर से चेतावनी दी जा रही है कि ये अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं। केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों से इन्होंने नाराजगी जताई है, लेकिन पूरी तरह से डाक सेवाएँ प्रभावित हो रही हैं और ग्रामीण लोगों को इन समस्याओं से जूझना पड़ रहा है। अब इनका कहना है जब तक इनकी डिमांड्स पूरी नहीं होती अपनी हड़ताल वापस नहीं लेने वाले हैं। मेन इनके वित्तीय भत्तों को लेकर परेशानियां इन्हें आ रही हैं, जिन्हें ये दूर करने की बात कर रहे हैं। परमानेंट पेंशन, रेगुलर नौकरी और आठ घंटे की नौकरी ही इनसे ली जाए, ये भी इनकी मुख्य डिमांड है। हालाँकि अभी तक कोई भी रिएक्शन ना केंद्र सरकार की ओर से सामने आया है ना राज्य सरकार की ओर से, और इनका कहना है जब तक मांग पूरी नहीं होगी या फिर एक तरह से अधिसूचना इनके लिए जारी नहीं हो जाती है इनकी मांग पूरी करने पर, ये नहीं हटने वाले हैं अपनी हड़ताल से। और डाक सेवाएँ पूरी तरह से प्रभावित होती हुई अभी नजर आ रही हैं। पिछले कल महज सत्तर प्रतिशत ही ऐसे डाक सेवक थे जिनकी ओर से हड़ताल की जा रही थी, लेकिन आज इनकी संख्या में फिर बढ़ोतरी हो गई है। ये अस्सी प्रतिशत के करीब आज डाक सेवक थे जिनकी ओर से हड़ताल जारी रही है। एचआरटीसी पेंशनर्स भी राहत भरी खबर के इंतजार में हैं। हालाँकि चेतावनी ये पहले ही दे चुके हैं कि शीतकालीन सेशन का भी ये घेराव करने के लिए धर्मशाला पहुँचने वाले हैं और मेडिकल बिलों का भुगतान पिछले दो वर्षों से इनका नहीं हो पाया है।
इसके अतिरिक्त जो पाँच, दस, पंद्रह प्रतिशत पेंशन भत्ता बढ़ा है वो भी इन्हें अभी तक जारी नहीं हुआ है। और ये एचआरटीसी पेंशनर्स है जिनका ये भी कहना है कि माह की एक तारीख को ही इन्हें पेंशन मिल जानी चाहिए। हालाँकि इस बार मिली है, लेकिन आगे के लिए भी ये प्रोसेस जारी रखा जाए। इन कुछ एक डिमांड्स के साथ ये घेराव करेंगे विधानसभा परिसर का, क्योंकि इनका कहना है बहुत बार इन्होंने सरकार से मुलाकात करके देख लिया और आग्रह भी किया, लेकिन जब कुछ नहीं हुआ तो अब ऐसे में ये घेराव करने के लिए पहुंचेंगे। सभी देखिए काफ़ी ज़्यादा उम्र के हैं, एक तरह से अभी वृद्ध अवस्था में हैं और इस दौरान जब ये विधानसभा परिसर का घेराव करने पहुंचेंगे तो क्या सरकार इनके लिए कोई डिसीजन लेगी, ये बड़ा सवाल है। आज उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान की ओर से भी एक बड़ी जानकारी दी गई है हिम उत्सव को लेकर। इसमें हर्षवर्धन चौहान का ये कहना था कि दिल्ली में हिम उत्सव आयोजित किया जा रहा है। अभी आप देख रहे होंगे कि शिमला में या बाकी जिलों में कुछ प्रदर्शनियां लगाई जाती हैं जिसमें हिमाचल के कल्चर को, ट्रेडिशनल फूड को या हिमाचल के फैशन को शो करने की कोशिश की जाती है। ऐसा ही कुछ दिल्ली में होने वाला है। हिमाचल का फूड और ट्रेडिशन और बाकी का जो कल्चर है उसे अब राष्ट्रीय स्तर पर पहुंचाया जाएगा। इसमें सबसे ज़्यादा मौका सेल्फ हेल्प ग्रुप की महिलाओं को भी मिलने वाला है, क्योंकि उनके बनाए गए उत्पाद ही वहां पर प्रदर्शनी में लगाए जाएंगे। तो एक ये अच्छा अवसर हम कहना चाहेंगे, जल्दी ही इसका भी आयोजन होने वाला है। 16 से 30 दिसंबर तक हिम उत्सव का आयोजन किया जाएगा और ये सरकार की ओर से नया फैसला यहाँ पर लिया गया है ताकि जो महिलाएं हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी हैं उन्हें भी फायदा हो सके और हिमाचल का कल्चर और ट्रेडिशन राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहुंच सके। तो फिलहाल के लिए यही जानकारी।